Hello and welcome friends, this is am pachouri and you are watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। आज हम जानेंगे S S seven C seven attacks ये क्या होती हैं, किस तरह से काम करते हैं। हालांकि इंटरनेट पे ऐसे हज़ारों वीडियोस आपको मिल जाएंगे, लेकिन जो आपको इस वीडियो में मिलने वाला है वो काफ़ी यूनिक है और शायद ही किसी चैनल ने आपको इसके बारे में बताया हो। इवन ss7 तो बहुत बार आपने नाम सुना होगा, सी सेवन शायद आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे सुन रहे होंगे। हालांकि बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने सी सेवन सुना होगा, लेकिन आज हम बात करने वाले हैं Stingray I M S I C seven S S seven attacks के बारे में, जो कि डीपली और डिटेल में होगा। दोस्तों अगर हम बात करें एज अ स्क्रिप्ट किडीज, तो आप किसी भी अटैक के बारे में सुन लेते हैं और बनना चाहते हैं एक बहुत अच्छे हैकर, और आप में से बहुत सारे लोग हैं जो जानना चाहते हैं यार इसका टूल कैसे है, प्रैक्टिकल कैसे काम करेगा, जबकि उसके डीप में जाना और उसे समझने की कोशिश नहीं करते हैं। दोस्तों किसी भी काम को करने से पहले आपको उसकी जो वर्किंग स्ट्रेटजी है वो समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप एक स्क्रिप्ट किडीज ही होते हैं और अपने आप को किसी बड़े खतरे में फंसा सकते हैं। तो सबसे पहले आप उसे समझिए और उसके बाद ही आप अपना काम, वो जो काम है आ, करना चाहते हो वो कर सकते हैं। तो मैं इसके साथ बताना चाहूँगा आज का जो वीडियो है किन लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकता है। आज का वीडियो उन सभी लोगों के लिए हेल्पफुल है जो अपने आप को एक बहुत अच्छा हैकर बनाना चाहते हैं या फिर बहुत अच्छे हैकर बनना चाहते हैं एंड cyber security में कुछ करना चाहते हैं, तो उसके लिए ss7 के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। Then ss7 जानकर आप क्या हासिल कर सकते हैं मैं आपको बताना चाहूँगा। अगर ss7 के बारे में जानते हैं तो किसी भी व्यक्ति की एक मेन रियल टाइम लोकेशन है वो आप पता लगा सकते हैं, इस पर नज़र रख सकते हैं, उसके पूरे फ़ोन पर अपना कंट्रोल बना सकते हैं। इन सबके साथ फेसबुक, व्हाट्सअप जैसे अकाउंट्स को हैक करना कोई बड़ी बात आपके लिए नहीं रह जाती है, मतलब बहुत एक छोटा सा काम हो जाता है अगर आप ss7 के बारे में जानते और समझते हैं तो। लेकिन S S seven is not so easy. और सबसे खास और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा, ss7 के बारे में अगर आप जानते भी हैं तो उसे इस्तेमाल करना, यूज़ करना टोटली इलीगल है। अब हम बात करते हैं सबसे पहले I am S I, जिसके बारे में मैंने लास्ट टाइम आप लोगों को बताया था। I am S I के बारे में आपने सुना होगा, लेकिन स्टिंगरे भी एक I am S I catcher की डिवाइस है, उसका इस्तेमाल सुरक्षा के द्वारा किया जाता है एंड आप पर्सनली उन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। अगर आपने कहीं भी कोई भी वीडियो देखा है उस तरह का और आप डायरेक्टली यूज़ करने जा रहे हैं तो आप अपने आप को एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंसा सकते हैं और मैं आपको याद दिला दूं कि आपको जेल भी हो सकती है इस तरह की एक्टिविटीज़ करने पर। तो सबसे पहले आपको तो यही पता होना चाहिए कि वास्तव में ये चीज़ें काम कैसे करती हैं, इनके पीछे कौन सी स्ट्रेटजी है जो काम करती है। तो फिलहाल हम बात करने वाले हैं ss7 के बारे में और I am S I, दोनों को मैं थोड़ा कंपेयर करके बता देता हूं। अगर एक लिमिटेड एरिया में लोगों की फ़ोन कॉल्स और उनकी डिटेल्स वगैरह जाननी होती है तो I am S I जैसी डिवाइसेस का इस्तेमाल किया जाता है जिनकी जो रेंज है वो लिमिटेड होती है। लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं कि ऑल ओवर द इंडिया एक पूरी ब्रॉड वाइड अगर आप अपना कम्युनिकेशन सेट करना चाहते हैं, लोगों पर निगरानी रखना चाहते हैं, तो ऐसी आ, ऐसी जगहों के लिए या इस तरह का काम करने के लिए आपको ज़रूरत होती है S S N S S seven जैसी टेक्नोलॉजी की। ss7 अपने आप में ये एक टेक्नोलॉजी नहीं है, हालांकि ss7 है अपने आप में एक एक वल्नरेबिलिटी, आप इसे लूप होल कह सकते हैं। और वास्तव में इसका जो यूज़ था वो पॉजिटिव वर्क के लिए बनाया गया था, लेकिन हाल ही में इसका इस्तेमाल कई गलत कामों के लिए किया जा रहा है। तो हैकर्स इसका बहुत ज़्यादा मिसयूज़ कर रहे हैं। अब अगर हम बात करें SS7 है क्या, इसके बारे में हमने सुन तो लिया, लेकिन वास्तव में ये है क्या? दोस्तों S S seven signaling system number seven एक टेलीफोनी signaling प्रोटोकॉल है जिसे 1975 में डेवलप किया गया था और इसने उस टाइम की जो वर्ल्ड वाइड जो अगर हम बात करें पब्लिक स्विच टेलीफोन नेटवर्क था, उसकी जितने भी बैरियर्स थे उन्हें ब्रेक डाउन कर दिया, यानी कि तोड़ दिया और उनसे एक अच्छा एक कम्युनिकेशन का एक अच्छा माध्यम प्रोवाइड किया। इसकी मदद से अगर मान लीजिए S S seven loop hole है और अगर किसी को इसके बारे में पता चल जाए तो एक हैकर, ये एक आम आदमी क्या कर सकता है, वो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों। इसकी मदद से आ, मतलब SS7 जो मेन रोल प्ले करता है आ, उसका मेन रोल होता है जितनी भी आप फ़ोन के जरिए बिलिंग करते हैं, मैसेजेस वगैरह ट्रांसफ़र होते हैं, एसएमएस आप भेजते हैं या फिर फ़ोन पे बात जो आप कर पाते हैं, जितना भी आप फ़ोन के ज़रिए काम कर पाते हैं वो SS7 प्रोटोकॉल की मदद से होता है। अगर कोई इसके बारे में आ, इसे हैक करना जानता है, SS7 अटैक करना जानता है, तो वही सारी चीज़ों पे कंट्रोल बना सकता है। SS7 को अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कि नॉर्थ अमेरिका के अंदर इसे C C S S seven के नाम से जाना जाता है, यानी कि common channel signaling system seven. United Kingdom के अंदर इसे C C I T T number seven या फिर number seven C C I S seven के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि common channel inter office signaling seven. Germany में इसे जेड जेड के सेवन के नाम से जाना जाता है। तो अभी तक जितने भी वीडियो शायद आपने देखे उनमें SS7 की बात हुई, इनके बारे में नहीं बताया गया, लेकिन जब तक हम इन चीज़ों को नहीं जानेंगे और समझेंगे तब तक हम उसकी वर्किंग स्ट्रेटजी को नहीं समझ सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें SS7 जो प्रोटोकॉल था फाइनली डिफाइन हुआ I T U T Q के जरिए 700 की जो सीरीज थी 1988 में इसे SS7 नाम को फाइनली वेरीफाई किया गया और उसके बाद SS7 के नाम से इसे जाना जाता है। आप इसे C7 के नाम से भी आ, जान सकते हैं। SS7 के बारे में हिस्ट्री काफ़ी इंटरेस्टिंग है। SS7 से पहले SS5 और SS6 जो दो प्रोटोकॉल्स थे उनका इस्तेमाल किया जाता था। SS5 और 6 में कुछ बैरियर्स थे, इनके अंदर जो वॉइस कम्युनिकेशन और जो पाथ है वो एक ही लाइन से फ्लो होता था, जैसे कि आपके जो लैंडलाइन फ़ोन है उनके अंदर होता है। तो अभी आपने देखा होगा कि वर्ल्ड वाइड हम बहुत वायरलेस कम्युनिकेशन का इस्तेमाल करते हैं मोबाइल्स के अंदर। तो इस तरह की टेक्नोलॉजी जो पॉसिबल हो पाई है वो उसमें SS7 का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो होप सो आप ये समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं SS7 आर्किटेक्चर के बारे में। दोस्तों SS7 आर्किटेक्चर में जो चार मेन प्रोटोकॉल हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जो टेलीकम्युनिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। SS7 पे पूरी तरह काम करने के लिए आपको टेलीकम्युनिकेशन।
समझना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हम बात करने वाले हैं सर्विस स्विचिंग पॉइंट। दोस्तों सर्विस स्विचिंग पॉइंट जो होता है टेलीकम्युनिकेशन के अंदर एक स्विच की तरह काम करता है और आप इसे कह सकते हैं कंट्रोल लॉजिक सॉफ्टवेयर्स होते हैं इसके अंदर। जितने भी जो मैसेजेस वगैरह सेंड होते हैं one place to another place, उसमें एसएसपी काम करता है, यानी कि सर्विस स्विचिंग पॉइंट काम करता है। सेकंड है सिग्नल ट्रांसफर पॉइंट, तो एसटीपी के नाम से आप इसे जान सकते हैं। ये हार्ट होता है ss7 नेटवर्क का और हार्ट आप समझते हैं क्या कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एज अ हार्ट ये सारा काम करता है। एसटीपी एक इलेक्ट्रॉनिक पोस्ट ऑफिस की तरह काम करता है कि कोई भी चीज़ कहाँ पे पहुँचानी है, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो एसटीपी है, यानी कि पर्टिकुलर मैसेज हुआ, वॉइस कम्युनिकेशन हुआ, ये ट्रांसफ़र करने का काम कर रहा है one place to another place. और मैं आपको एसटीपी के बारे में बताना चाहूँगा। एचटीटीपी वन टाइम की जो प्रोसेसिंग करता है उसमें लगभग टोटल प्रोसेसिंग का 40% सिग्नल प्रोसेसिंग में इस्तेमाल करता है। इन एनी केस अगर 40% सिग्नल स्ट्रेंथ में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो बाकी का रेस्ट ये इस्तेमाल करने लगता है। तो STP is play as the role of heart. Third one is अगर हम बात करें SCP, service control pro, service control point. Service control point जो होता है ये ब्रेन होता है एक तरह से ss7 का, और ब्रेन का काम होता है एज अ डेटाबेस किसी भी चीज़ को स्टोर करके रखना। तो जितना भी कम्युनिकेशन हो रहा है, मैसेजिंग या फिर जो भी बातचीत आप कर पा रहे हैं, उसमें एससीपी का योगदान होता है। And next one is the service node. Service node के अंदर डेटाबेस फंक्शनलिटी के साथ साथ आप इसके अंदर एससीपी भी होता है और एडिशनल कैपेबिलिटीज़ भी होती हैं। तो सर्विस नोड मेन हो गया इन सारों का, आप कह सकते हैं इन सब का एक मिक्सचर होता है जिसमें ये सारी चीज़ें एक सिस्टमेटिक तरीके से काम करती हैं, जिसकी मदद से आप बातचीत कर पाते हैं। वॉल्यूम से रिलेटेड डेटा ट्रांसमिशन या अगर हम बात कहें कि हाई वॉल्यूम, मतलब जो भी आपकी डेटा प्रोसेसिंग है उसमें सर्विस नोड का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो ये था आर्किटेक्चर। अब हम बात करेंगे ss7 लिंक्स की। ss7 मैसेज जो फिजिकली कैरिड किए जाते हैं एक मीडियम के जरिए, जो ss7 मैसेज जाता और आता है उसे हम लिंक के नाम से जानते हैं। और ये लिंक सिक्स होती हैं, छह अलग तरह के ss7 लिंक्स का इस्तेमाल करता है, जिनमें A, B, C, D, E और एफ, ये छह लिंक मिलके ss7 के अंदर काम करते हैं। ये नोट्स आपको स्पेशली मैं इसीलिए बना के देता हूँ ताकि आप यहाँ से पढ़ के उन चीज़ों को समझ सकें, बिकॉज फेस के ज़रिए आके बताना एक कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जब आप यहाँ से देखेंगे उन्हें ज़्यादा बेटर समझ पाएंगे और अंडरस्टैंड कर पाएंगे। इसलिए इस तरह की जो वीडियोज़ है मैं आपको बनाता हूँ। इन सब के बाद अगर मैं खास चीज़ें बताऊँ, ss7 बनने के बाद ss7 में बहुत सारी वल्नरेबिलिटीज़ के बारे में पता लगा और सीक्रेटली इनके बारे में बहुत सारे हैकर्स ने काम किया और इनका गलत फ़ायदा भी उठाया। इसे पब्लिक किया गया 2008 में। 2014 में मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अगर हम ss7 की वल्नरेबिलिटी के बारे में माने तो एक मीडिया रिपोर्ट प्रोड्यूस हुई जिसमें बताया गया कि ss7 का बहुत सारी गवर्नमेंट एजेंसीज और हैकर्स मिसयूज़ कर सकते हैं, जिसकी मदद से काफ़ी कुछ वर्क जैसे कि फ़ोन की कॉल को ट्रैक करना या टैप करना, इस तरह का काम हैकर्स आसानी से कर सकते हैं ss7 की वल्नरेबिलिटी की मदद से।
इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए कार्स्टेन, अगर हम बात करें कार्स्टेन नोल, जिन्होंने एक टूल बनाया था उसका नाम था स्नो स्निच। उस टूल की मदद से उन्होंने 60 मिनट के अंदर SS7 अटैक किया और फ़ोन से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो हैक करके प्रैक्टिकली दिखाई। इन मई 2017 O2 टेलीफोनिका एक जर्मन मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर है, उन्होंने कंफर्म किया कि साइबर क्रिमिनल्स के लिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन को ब्रेक करना कोई बड़ी बात नहीं है, SS7 की मदद से वो ऐसा कर सकते हैं। मार्च 2018 यानी कि अभी कुछ ही टाइम पहले की बात है, एक ओपन रिपोर्ट पब्लिश्ड हुई जिसमें ये बताया गया कि SS7 की जो वल्नरेबिलिटी है और इस वल्नरेबिलिटी के लिए काफ़ी ओपन सोर्स टूल्स भी मार्केट में आ गए हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा आप किसी भी ओपन सोर्स टूल का इस्तेमाल ना करें, बिकॉज ऐसा इस्तेमाल करना आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है। एंड ss7 से रिलेटेड जो भी प्रैक्टिकल्स आपको देखने को मिलते हैं उन चीज़ों को भी बिना पूरी तरह जाने समझे आप इस्तेमाल ना करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो अपने आप को एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंसा सकते हैं। उन open source tool monitoring tools में वायरशार्क और स्नॉट जैसे टूल्स का इस्तेमाल किया गया। तो दोस्तों ये थी SS7 से जुड़ी कुछ खास चीज़ें। हालांकि प्रैक्टिकल सॉफ्टवेयर्स टूल्स इनके बारे में अगर मौका मिला तो मैं शायद कोशिश करूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने की, मतलब इससे रिलेटेड एक वीडियो बनाऊंगा। बट फिर भी मैं बार-बार एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, कोई भी टूल्स और सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल आप ना करें। और ये चीज़ें लीगली होती हैं, इलीगल होती हैं। अगर आप इनका इस्तेमाल करते हैं, कोई भी प्रैक्टिकल देख के इवन ट्राई भी करते हैं तो उनका इस्तेमाल आपको नहीं करना चाहिए। तो फिलहाल के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। इससे जुड़ी खास और इंटरेस्टिंग बातों के लिए जुड़े YouTube channel masters in ethical hacking से। And thank you, good bye.